आज मैं बनाने वाली हूँ दही बड़े और ये दही बड़े बिल्कुल नए ट्रिक से बनाने वाले हैं, जिससे ये बहुत ही जालीदार और स्पॉन्जी बनेंगे, बिल्कुल ब्रेड जैसे, और अंदर तक इसके दही भी घुसेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने ले लिया है उड़द की दाल। रात भर के लिए उड़द की दाल को मैंने भिगो के रख लिया था। दो से तीन पानी से धो के साफ़ कर लिया है। मिक्सी जार में डाल के इसे अच्छे से पीस लेंगे मतलब एकदम से महीन पीसना है ताकि ये जालीदार और स्पॉन्जी बने। तो थोड़ा सा मैंने पानी डाल के पीसा था, अगर नहीं मतलब महीन हो रहा है तो थोड़ा सा पानी डाल के इसे पीस ले। एकदम से महीन पीसने से होता क्या है ना कि जब भी हम दाल के बड़े बनाएँगे ना, ये बहुत फूलेंगे और अच्छे बनेंगे। तो यहाँ सारा दाल मैंने पीस लिया है 250 ग्राम दाल लिया था और जिसमें हम जो सीक्रेट चीज़ डालेंगे वो है बेकिंग सोडा। तो छोटे से चम्मच से आधा चम्मच मैंने बेकिंग सोडा डाला था 250 ग्राम ये दाल लिया था। चुटकी भर हल्दी इसलिए डाला कि जब भी हम कुछ पकाते हैं तो उसमें हमारे यहाँ ना हल्दी डाल दी जाती है तो इसलिए मैंने हल्दी डाला है। हल्दी डाला नहीं जाता इसमें, लेकिन डाल देना तो अच्छा रहता है। कम से कम तीन से चार मिनट इसे लगातार फेंटना है, जब तक कि ये हल्का ना लगने लगे। तो बस अभी मुझे लग रहा है ना कि हल्का हल्का सा लग रहा है, इसे कटोरी में पानी ले तो यहाँ मैंने चेक कर लिया और बड़े जो है, जो दाल मैंने डाला जब पानी में तो ये मतलब ऊपर आ गए मतलब ये जो दाल मैंने फेंटा है वो एकदम से रेडी हो चुके हैं दही बड़े बनाने के लिए। तो बस इसे रेस्ट पे रख देंगे कम से कम दस मिनट। तो दस मिनट रेस्ट पे रखने से ये और अच्छे फूलेंगे। यहाँ हम मसाले को रेडी कर ले रहे हैं तो सबसे पहले मैंने चार चम्मच जीरा लिया है और चार चम्मच ही मैंने अजवाइन लिया है। इसे भूनना है। तब तक भूनेंगे जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए अच्छे से और इसमें से खुशबू अच्छी आने लगे। धुआँ जैसा निकलने लगे तो मतलब ये भून चुका है। इतना भूनना है कि इसका कलर जब हम दही के अंदर डालें तो उसका कलर अलग हो जाए और एकदम से देखने में अच्छा लगे। तो बस यहाँ ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। चूल्हे को ऑफ़ कर देते हैं और इसे ठंडा कर लेते हैं। तो यहाँ ठंडा भी हो चुका है, इसे डालेंगे मिक्सी जार में और इसका एकदम से महीन इसे पीस लेंगे, एकदम महीन पाउडर बना लेंगे इसका। तो यहाँ एकदम से ऐसा चाहिए, देखिए कलर बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए, तब जाके मज़ा आएगा दही बड़े के अंदर इसे खाने में। अब हम दही रेडी करेंगे तो दही मतलब मैंने दाल जो लिया था 250 ग्राम लिया था तो दही मैंने ना डेढ़ लीटर दूध को अच्छे से उबाल के उसे जमा लिया था दही। और ये घर का दही है तो यहाँ अलग से जो बड़े हैं उसे हम पानी में नहीं डालेंगे। दही थोड़ा ज़्यादा लिया है। दही बड़े, सारे दही बड़े तलने के बाद मैं दही के अंदर डालने वाली हूँ। तो ये ट्रिक बहुत यूनिक है, आप वीडियो में बने रहिए, आगे आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ दो कप पानी भी इसके अंदर डाला है। मथनी ली है और इस दही को अच्छे से मथ लेंगे। तो कम से कम दो से तीन मिनट इसे अच्छे से हाथों से मथ लेना है दही को।
तो बस दही को मैंने मथ लिया है और एकदम से ये दही गाढ़ा था और मथने के कारण ये पतला हो गया है। धीरे धीरे ये फिर से गाढ़ा हो जाएगा। इसके अंदर कुछ चीज़ें डालेंगे, वो है नमक। तो यहाँ मैंने सेंधा नमक डाला है, आप कोई नमक डाल सकते हैं। और ये है काला नमक। काला नमक डालना ज़रूरी है, तब जाके टेस्ट बढ़िया आएगा। तो काला नमक थोड़ा सा ज़्यादा डालिएगा, अगर चाहे तो आप सिर्फ़ काला नमक डाल सकते हैं। चीनी मैंने सात से आठ चम्मच लिया है, क्योंकि दही ज़्यादा लिया है, इसलिए चीनी ज़्यादा इसके अंदर डालेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ी देर मिक्स करेंगे ताकि चीनी अच्छे से इसके अंदर मेल्ट हो जाए। यहाँ मैंने लाल मिर्च लिया है। ये लाल मिर्च मैंने आधा चम्मच लिया है, ज़्यादा नहीं तीखा लगने लगेगा। और जो मसाले रेडी किया ना, वो मसाले भी इसके अंदर डालेंगे। तो कम से कम चार से पाँच चम्मच मसाले इसके अंदर हम डालेंगे, तब जाके इस दही के अंदर एकदम से यूनिक टेस्ट आएगा। मतलब सेंधा नमक नमक, लाल मिर्च और ये मसाले अच्छे से मिक्स करेंगे दही के अंदर। और फिर इसके अंदर जो मतलब टेस्ट आएगा ना, आप ऐसे भी चम्मच से उठा के चख लेना थोड़ा सा कि कितना यूनिक टेस्ट आने वाला है इसके अंदर, मज़ा आ जाएगा खा के सच में। कोई लाल चटनी, हरी चटनी, इमली की चटनी दही में नहीं डालना चाहिए। मेरा तो राय यही है कि आप इमली की चटनी दही में डाल के ना खाओ, सेहत के लिए हानिकारक है। तो मैं जो मसाले डाली हूँ पेट के लिए तो इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है, क्योंकि जीरा अजवाइन को दही में डाल के ऐसे भी डॉक्टर बताते हैं आप गैस के प्रॉब्लम में खा सकते हो। तो ये टेस्ट भी बढ़िया आएगा इससे और आपके पेट के लिए फ़ायदेमंद होगा। इमली की चटनी या किसी भी चीज़ की चटनी अगर दही के अंदर डालोगे तो वो अच्छा नहीं होता है सेहत के लिए, ये मेरा मानना है। यहाँ दाल जो रेस्ट पे रखा था वो मेरा है जो रेडी हो चुका है। तेल मैंने गर्म कर लिया है और अब मैंने एक छलनी ली है, इस पे थोड़ा सा पानी लगा लेना है। आप चाहे तो हाथों से उठा के चम्मच से कैसे भी डाल सकते हो गोल गोल, लेकिन यहाँ जो है ना इस तरह का मैं जब बनाती हूँ ना थोड़ा सा चपटा चपटा दही बड़े, तो ये काट के खाने में एकदम से स्पॉन्जी एकदम लगते हैं ना ब्रेड जैसे। तो मैं कभी भी इसी तरीके से बनाती हूँ। आप चाहे तो यही तरीका अप्लाई कर सकते हो या फिर आप कोई भी तरीके से बना सकते हो, बस दही बड़े फूलने जरूरी है। मैं ऐसे बनाती हूँ ताकि ये देखने में और किसी को अगर दो तो अच्छा लगता है, अगर एक ही दही बड़े तो बड़े से एकदम बढ़िया से अच्छे दिखते हैं। तो तेल बढ़िया से गर्म चाहिए हमें। और बस सारे दही बड़े को है मैंने डाल दिया है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे फूले हैं। बहुत बार होता है क्या कि जैसे ही आप तेल में डालो ना दही बड़े को तो एकदम से बढ़िया से फूल तो जाते हैं, जैसे ही आप पानी में या दही में उसे डालोगे ना एकदम से अंदर से चिपक जाएँगे। इससे क्या अंदर गुठली सी बन जाती है और एकदम सख्त बन जाते हैं दही बड़े। और ये दही बड़े गारंटी है कि नहीं बनेंगे, क्योंकि ये फूलने के साथ साथ खास्ता हुए हैं, तो मतलब इसके अंदर तक दही जाएँगी।
तो ध्यान रखना है कि दही इसके अंदर तक घुसेगा तो ये बहुत स्पॉन्जी बनेंगे। तो आप देख सकते हैं दही बड़े कितने अच्छे फूले हैं। बिल्कुल ऐसा ही चाहिए ताकि ये खास्ता भी हो और अंदर तक दही घुस जाए। अब डायरेक्ट इस दही बड़े को तलने के बाद हम दही के अंदर डालेंगे और देख, देखिएगा ये दही बड़े कितने बड़े फूल के हो जाएँगे। मैं काट के दिखाऊँगी कि ये अंदर तक कितना बढ़िया से दही और इसका अंदर का टेस्ट बहुत बढ़िया है, क्योंकि दही के अंदर जो चीजें हम लोगों ने डाली है ना, वो सारे दही बड़े के अंदर जाएँगे, अच्छे से जाएँगे। अगर आप पानी में डालते हो तो वो दही बड़े फीके फीके से लगते हैं अंदर से। अगर ऊपर से आप कितना भी दही डाल दो मतलब और चटनी डाल दो या मसाले डाल दो, लेकिन वो टेस्ट नहीं आएगा जो इसका आएगा। तो एक बार इस तरीके से जरूर ट्राई कर लेना।
इसी तरीके से मैंने सारे दही बड़े को तल लिया है और सबको इसी तरह तल तल के ना सारे दही के अंदर डालेंगे और सारे दही बड़े अच्छे से फूल जाएँगे, एकदम से स्पॉन्जी बन जाएँगे। तो मतलब मैंने तो सारे दही बड़े दही के अंदर डाल दिया और देख सकते कितने अच्छे फूले हैं, डबल साइज के हो गए हैं सारे, अंदर से एकदम से स्पॉन्जी और सारे के जो दही है ना, सारे दही एकदम से सूखे सूखे से हो गए हैं। तो मतलब सारे दही दही बड़े के अंदर जा चुके हैं और दही बड़े बन चुके हैं स्पॉन्जी, बहुत स्पॉन्जी, बिल्कुल दही गाढ़ी हो चुकी है, आप देख सकते हैं सूखा सूखा सा लग रहा है। और दही आप ऊपर से मतलब दही को फेंट के अलग से रखे रहिए, ऊपर से डाल के थोड़ा सा मसाले डाल के इसे आप सर्व करिए, करना है तो। तो इससे क्या है, अच्छे भी दिखेंगे और टेस्टी भी अच्छे लगेंगे ये। तो मैंने दही को फेंट के रखा है, मसाले थोड़े से मिर्च और थोड़े से मसाले डाल के देती हूँ किसी को। और देख सकते हैं अंदर से इतने स्पॉन्जी और अच्छे बने हैं और देखने से भी बहुत अच्छे बने, अंदर तक एकदम से दही अंदर तक गया है और टेस्ट, क्योंकि दही के अंदर सारे मसाले हम लोगों ने फेंट दिए थे तो इस, इस कारण से ना सारे दही बड़े अच्छे स्पॉन्जी और अंदर तक टेस्ट गया है। और इस तरीके से मैंने एक प्लेट में सारे दही बड़े को रख लिया है क्योंकि मुझे ना फोटो क्लिक करनी थी। तो इसी तरीके से सारे दही बड़े को आप भी सजा सकते हैं और देख सकते हैं कितने जालीदार अच्छे बने। तो आप भी जरूर ट्राई करिए, बहुत टेस्टी है, बहुत अच्छे घर पे आप।